देखो, स्टार्ट करते हैं, ध्यान से इसको पूरे डिस्टस कर लेंगे, सबसे पहला क्या बोलगा, टोटल डियूरेशन ऑफ इक्जाम इसने से स्टीमिट, साथ पड़का एक्जाम तुम्हारा, सरवर्ज होगा, घड़ी वो दीरे-दीरे पीसे की तरफ चलेगी, दीरे-द अगर तुम बड़ा छोटा दिखाई लेता है, तो इसको बंद कर सकते हो, यह सबका कोई जरूरी बात नहीं है, लेंग्वेज चेंज करना होगा, तो अपने प्रोफाली पर टिक करके, वहां पर लेंग्वेज चेंज कर सकते हो, नेविगेटिंग दे कोशन, सिंपल है, ड इस बात का ध्यान दखना, ठीक है, आंसरिंग तुमको पता ही है, क्लियर रिस्पांस, मैं आगे दिखाँगो कैसे होगा है, क्लियर रिस्पांस करना है, सेवे नेच्ट मार रिजू, कैसे करना हो, आगे दिखाँगो, अब में जो आएगा, वो आएगा नेविगेटिंग जो सबसे बड़ा confusion है कि भाई, कैसे होगा, time duration तो नहीं है, बीच में या, हर section का time limit तो नहीं है, ऐसा बिल्कूल भी नहीं है, अभी मैंने paper आटेम करके देख लिया है, तुम किसी भी section पर जम कर सकते हो, कभी भी जम कर सकते हो, कभी भी कर सकते हो, जैसे तुम अगर general knowledge कर र नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि तुम्हें हर section को submit करना है, इसमें समझ नहीं आ रहा है, बहुत बड़ी confusion दिख रही है, इसमें लिखा है कि एक बार आप अगर section को submit कर देंगे, तो दुबारा वापस नहीं आ सकते है, तो वहाँ पर यह ध्यान दखना, जै क्लिक हो नहीं हो पारी है, क्योंकि इस phone में submit button पे click हो नहीं पा रहा है, अब मुझे यह नहीं समझ भारा कि क्यों नहीं हो रहा है, बट वहाँ पर तुम यह ध्यान दखना है, तुम्हें हर question पर save and next करना है, question पर आगे पीछे जा सकते हो, बेसक बिल्कुल go attention नहीं है, अब अपना ध्यान से करना किस question पर कितना time देना है, ठीक है, यह की question में फसे मत रहना है, कि सारा time होई खतम हो जाए, ठीक है, यह भी ध्यान दखना कि अगर तुमको English का Hindi पढ़ने में कोई गडबड़ी लग रहा है, तो जो English वाला question होगा, वो सही माना जाएगा, ठीक है, negative marking है अगर तुम एक question गलत करते हैं, तो 0.25 नमबर तुम्हारा cut होगा, ठीक है, चलो अब आगे देखते हैं, सब इसको select करके, कैसे करना है, English select कर दिए, check box पे tick कर दिए, और आम रेट इंटू बेगिंग करेंगे, पेपर स्टार्ट होगया, अब तुम अगर clear response करके दूसरा करना चाहते हो, तो clear response करके दूसरा भी कर सकते हो, वैसे तुम चाहो तो direct दूसरा option भी click कर सकते हो, response क्लियर करनी है ज़रूबत नहीं है, तो अपना direct को दूसरा question भी tick कर सकते हो, mark save and next जरूर करना, दूसरा question पहुंचिया, capital of India tick कर दिये, अगले question पहुंचिया, लेकिन उसमे mark के रिव्यू किया, देखो, tick भी किया और mark भी किया, तो blue है, इसका मतलब कि तुमने mark किया, कि बाद में तुमने कोई doubt है, लेकिन तुमने answer टिक कर दिया, तो यह जो answer है, यह तुम्हारा value it होगा, ठीक है, हटाया, click किया, तीसे number, अब देखो, यह वाला जो दो number है, जो तुम्हारा इसका marks count डियोगा, क्योंकि तुमने कोई answer टिक नहीं किया, टिक करके save and next करोगे, यह green हो जाएगा, देखो green हो गया, इसका मतलब यह है, कि जो green है, उसके mark किया, वो तुम्हारा number देगा, जो blue है, उस पर tick है, वो mark किया है, तो वो तुम्हे number देगा, आगे पीछे भी जा सकते हो, previous, next कर सकते हो, previous कर सकते हो, कोई attention नहीं है, अब चलो चेक कर लेते हैं, कि आगे क्या करना है, जो section, jump करने वाली चीज़े थी, जन्नल वेर, यहाँ, टिक किया, देखा, सारी है, तुम किसी को भी tick कर के, किसी भी section पजा सकते हो, जैसे अभी मैं quantity, weptitude में आ गया, टिक किया, कोई भी answer, टिक कर दूँगा, चलूँगा आगे, जो भी answer सही है, आप उसको, यह सब question बस sample दिया हुआ है, तुम यह मत सुचो कि quantitative attitude में यह दिया हुआ है, आप next कुछ भी कर सकते हो, सारी ही जी समय आ गई है, English language पे touch कर दिया, English language की section पर पहुंगिया तुम, कि अगले question पर पहुंगा, यह है, हर section पर कभी पर जा सकते हो, यह उपर में टिक करके, अपने इसाफ से देख लेना कि इसको कितना time देना है, और अब बिल्कुल tension मत लेना, अभी भी थोड़ा बहुत बचा वाँगा, पढ़ लो, मैं माफी चाह रहा हूँ कि मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि आज मैं पूरे दिन exam दिया और मैं बिल्कुल थका हुआ हूँ, बिल्कुल थक नहीं थीक नहीं मेरी, मैं आगे चुप-चप सो गया, तो गंटे बाद उठके आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, एक तो बन जाएगा पहुचने में, तो कल सुबह मैं आपको मैंसुरेशन का दे दूगा, कल सुबह मैं मैंसुरेशन का और सर्कल का जो भी फ्राव इंपॉर्टन फर्मूला जो यह दे दूगा, दूसरी बात यह है भाई कि अब टाया 2 के लिए भी तैयारी आपको अभी स करनी होगी, 24 तारीक के बाद से, तो टाया 2 की तैयारी विल्टी करेंगे, ध्यान देते रहीगा बल्कुल, मैं बताओंगा कैसे करना है, और टीसी बात यह है कि मैं एक special batch लाओंगा, interview के लिए, जिन लोगों को लगेगा कि उनका paper हो जाएगा, या pre के बाद, जिनको लगे करना है वहाँ पर, कि देखिया, आप लोगे लिए बहुत मैंद कर रहा हूँ, तो वीडियो को कम सकम लाइक किया करिए, और चैनल को सब्स्राइब नहीं है, तो सब्स्राइब कर लिएगा, बाकि जो भी होता रहेगा, मैं आप लोगे हैंद कर रहा हूँगा, जाहिंद। हूँगा.